What is the meaning of police? ये एक ऐसा शब्द है जिसे सुनते ही कानून और व्यवस्था हमारे जहन में आ जाती है। तो तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि पुलिस की डेफिनेशन क्या है और एक्चुअल में पुलिस के काम क्या होते हैं। हेलो एंड वेलकम, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने channel legal help in Hindi में। वीडियो और जानकारी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा। पुलिस शब्द की डेफिनेशन की बात करें तो ये सबसे पहले राज्य के उन प्रतिनिधियों की ओर संकेत करता है जिसका काम कानून और व्यवस्था को बनाए रखना और विशेष रूप से आपराधिक संहिता को लागू करे रखना होता है। और पुलिस की कुछ विशेषताएं होती हैं, जैसे कि पुलिस राज्य के प्रतिनिधि के रूप में काम, काम करती है। और पुलिस की कुछ विशेषताएं होती हैं, जैसे कि पुलिस राज्य के प्रतिनिधि के रूप में काम करता है। पुलिस का काम कानून और व्यवस्था को बनाए रखना होता है। कानून और व्यवस्था स्थापित करने के लिए पुलिस का मौलिक कार्य नियमित आपराधिक संहिता को लागू कराना होता है। तो ये तो थी डेफिनेशन। अब जानते हैं पुलिस के काम क्या होते हैं। भारतीय दंड संहिता के संदर्भ में भारतीय पुलिस के कुछ काम हैं जो कि इस तरह से हैं। नंबर एक, संदिग्ध व्यक्ति को हिरासत में लेना। दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 41 के अनुसार पुलिस अधिकारी मजिस्ट्रेट के आदेश और वारंट के बिना किसी ऐसे व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकता है जो किसी संज्ञेय अपराध से जुड़ा हुआ है, जिसके खिलाफ उसके बारे में शिकायत की जा चुकी है, या फिर पुलिस के पास ऐसी सूचना आई है जिस पर उसे भरोसा है कि वो व्यक्ति किसी संदिग्ध अपराध से जुड़ा हुआ है। अपराधों की खोजबीन करने के लिए किसी भी संदिग्ध व्यक्ति को हिरासत में लेना पुलिस के लिए ज़रूरी हो जाता है। कभी-कभी डर के कारण निर्दोष व्यक्ति को भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। ऐसी अवस्था में पुलिस को दोषपूर्ण अवरोध के अभियोग से बचाने के लिए पुलिस अधिकारी को भारतीय दंड संहिता की धारा 76 और 79 में संरक्षण दिया गया है। संदिग्ध व्यक्ति को अपनी हिरासत में लेकर पुलिस उससे पूछताछ करती है और पर्याप्त एविडेंस को प्राप्त करती है। पुलिस अधिकारी उसे अपनी रिपोर्ट के साथ सक्षम दंड अधिकारी या फिर मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर देती है। भारतीय संविधान के आर्टिकल 22 के अनुसार किसी भी व्यक्ति को पुलिस कोर्ट की अनुमति के बिना 24 घंटे से ज़्यादा हिरासत में नहीं रख सकता। पुलिस का दूसरा काम है किसी भी संदिग्ध व्यक्ति की तलाशी लेना या फिर उससे पूछताछ करना। सावधानी की दृष्टि से किसी भी संदिग्ध व्यक्ति के कपड़ों और जेबों की तलाशी लेने और जमा तलाशी करते हैं। भारतीय दंड संहिता के अनुसार पुलिस ऐसे संदिग्ध व्यक्ति को जमा तलाशी ले सकती है जिन्हें कि जमानत पर नहीं छोड़ा जा सकता या जो पुलिस को जमानत देने में असमर्थ हैं। अगर संदिग्ध व्यक्ति अपना नाम और पता सही नहीं बताता तो ऐसे व्यक्ति को 24 घंटे तक हिरासत में रखा जा सकता है ताकि उनके बारे में सही जानकारी निकाली जा सके।
पुलिस का तीसरा काम है अपराधियों का बंदीकरण करना। निवारण निरोध अधिनियम को संविधान के आर्टिकल 15, 20 और 21 के अंतर्गत वैधानिकता प्राप्त है, जिसके अनुसार पुलिस किसी भी अभियुक्त को बंदी बना सकती है। ये किसी भी बंदी बनाए गए व्यक्ति की स्वतंत्रता पर अंकुश लगाना होता है, इसलिए बंदी बनाए जाने वाले व्यक्ति को भी कुछ अधिकार दिए गए हैं जिनका पालन करना पुलिस के लिए ज़रूरी होता है। जैसे कि बंदी बनाए गए व्यक्ति को 24 घंटे के अंतर्गत मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना ज़रूरी होता है और उसके खिलाफ लगाए गए आरोप की उसे जानकारी देना और उसे खुद या फिर उसकी पसंद का वकील नियुक्त करने की आज़ादी देना ज़रूरी होता है। पुलिस का चौथा काम है बिना वारंट के तलाशी। भारतीय दंड संहिता के अनुसार पुलिस को यह अधिकार है कि वो आवश्यक होने पर आवारा व्यक्ति या फिर किसी अपराधी या फिर जेल से रिहा किए गए अपराधियों द्वारा शर्तें भंग किए जाने पर उन्हें बिना वारंट के गिरफ्तार भी कर सकते हैं। पुलिस का पांचवा काम है कोर्ट के आदेश पर गिरफ्तारी। कभी-कभी कोर्ट अपराधियों को बंदी बनाए जाने के लिए वारंट जारी कर देता है, जिस पर अपराधी का नाम, पता और पूरा विवरण और बंदी बनाए जाने के कारण लिखे होते हैं। ऐसे वारंट को लागू करना पुलिस का काम होता है। उसके बाद पुलिस का काम है खाना तलाशी लेना। किसी व्यक्ति की खाना तलाशी लेना उसके प्राइवेसी के अधिकार के खिलाफ माना जाता है, इसलिए पुलिस कोर्ट के इस उद्देश्य के लिए वारंट लेकर किसी भी व्यक्ति की तलाशी ले सकती है। पुलिस उन जगहों की तलाशी बिना वारंट के ले सकती है जिसकी तलाशी से किसी व्यक्ति की प्राइवेसी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो दोस्तों, ये था हमारा वीडियो पुलिस के कामों को लेकर। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अपनी अगली वीडियो में हम जानेंगे पुलिस की असफलता के कारण क्या हैं। तो वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। साथ में ऑल नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आप लोग उससे अपडेट होते रहें।